तो इतनी जद्दोजहद के बाद हम लोग आखिर स्विट्ज़रलैंड पहुंच ही गए हैं। बहुत अच्छा लग रहा है स्विट्ज़रलैंड पहुंच के, मज़ा आ रहा है। ऐसा लग रहा है बस जन्नत है तो यही है स्विट्ज़रलैंड में। Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो अभी हम लोग आए हैं गरम धरम पे और जा रहे हैं एक डेस्टिनेशन पे। पहले जा रहे हैं हम लोग खाना खाने, फिर खा के वापस आएंगे। हमारे साथ हमारे दो भाई और लोग आए हुए हैं। ये हमारे जेके भाई हैं, वो रवि भाई हैं। अप्रॉक्स हमारा 1-1.5 घंटा हमारा यहाँ पे कंजम्प हुआ है खाना वाना खाने के लिए, बट खाना ज़रूरी था। और अभी अप्रॉक्स 2 बजने वाला है अब रात के, और हम लोग जा रहे हैं अब आगे। सर लड़ गया यार।
लाइट जला देते हैं अभी वो लाइट
About to leave for Dalhousie now.
या लिविंग वादियों में जा रहे हैं।
तो अब हम लोग आगे जो फर्स्ट जो हमारा डेस्टिनेशन बन रहा है वो टुवर्ड्स dalhoussie की तरफ है। लोग निकल गए हैं गरम धरम पे से खा के, क्योंकि अमरीक सुखदेव पे भीड़ बहुत थी। अब रास्ता आगे का क्या दिखाऊं, क्योंकि अभी लास्ट मंथ ही मैं लेह लद्दाख गया था, तो टुवर्ड्स मनाली की तरफ ही गया था। तो अब थोड़ा बहुत रास्ता आपको ज़रूर दिखाऊंगा टुवर्ड्स जहां से मनाली के लिए चेंज होता है, बट हम मनाली नहीं कहीं और जा रहे हैं। तो ये 2 महीने में ये मेरा तीसरा डेस्टिनेशन है।
Economy drive mode activated.
हाँ ठीक है, चलो एक नौवीं में एक्टिवेटेड, चल निकल यहाँ से चल। फर्स्ट टोल मुरथल गए, बस क्रॉस करेंगे।
आज भाई कैसे है? फास्टैग से भरा है?
हाँ सब चल जाएगा।
अब यहाँ पे क्या टोल दिखा है आप लोगों ने? अगर मेरी मनाली वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप लोग मनाली वाली वीडियो ज़रूर देखिए।
इस पे रख ले।
चलो गाइस अब हम सोने चलते हैं, बाय बाय।
अब हर पीछे पीछे बैठे दिए दोनों भाई लोग पीछे।
फुल पेट हमने भर पेट गरम गरम में खाना खा लिया है। अब हम जा रहे हैं सोने, अब क्विक नैप लेने।
तकरीबन 200-250 किलोमीटर चलाने के बाद हमने अपने दोस्त को गाड़ी दे दी है चलाने के लिए और अपने तसल्ली से लेट गए हैं। तो एक हमारे भाई साहब यहाँ पे लेटे हुए हैं
बहुत अच्छा नैप हुआ, पीछे आराम से लेट गए, पूरा 250 किलोमीटर ऐसे बीता आया है, पता ही नहीं चला, बहुत मज़ा आया। आगे तो अभी और मज़ा आने वाला है।
और हम मज़े से अब लेटे हुए हैं। अब भाई साहब चलाएं गाड़ी, हम अपना तसल्ली से सो रहे हैं, क्या करें। हम लोग पुलिस चेकिंग के लिए रुके हैं, वीर जी आए हैं चेक करने के लिए, और हम तसल्ली से इंजॉय कर रहे थे। पूरे केस को हम लोग सोने के लिए बना रहे हैं, तसे सो तसल्ली। तो अभी सुबह के 5:45 बज रहे हैं और हम लोग आए हुए हैं यहाँ पे एक ये अभी एक टोल गेट है, टोल गेट के बाद अब हम आगे आए हुए हैं। ये एक नज़ारा है, बारिश हो रही है पूरा ही, और ये खेत है, हरे भरे से खेत हैं। और इधर हमारे भाई साहब का शूट आउट, सॉरी शूट आउट नहीं चल रहा है, शूटिंग चल रही है। खेतों के नज़ारों के बीचों बीच में पंजाब की चाय की चुस्की हो रही है हम तीन के बीच में, और ये फ़ोन की चुस्की ले रहे हैं
चाय की चुस्की
याद आ रही है किसी की?
<laughs> याद आती है, <laughs> भूल नहीं पा रहे।
और भूल नहीं पा रहे हम उसको। सुबह के बज रहे हैं 7 और मौसम हो रहा है मस्त, और उस पर सुबह सुबह दूध, मज़ा आ जा रहा है, मज़ेदार दूध है एकदम। और इस टाइम पे हम लोग हैं होशियारपुर में, होशियारपुर से आगे बढ़ रहे हैं टुवर्ड्स dalhousie की तरफ। तो अब यहाँ से 176 किलोमीटर और रह गया है dalhousie. नियर अबाउट 4 घंटे अभी और लगेंगे। राइट now time 7:30 बज रहा है। तो अभी हम लोग आए हुए हैं, एक छोटा सा झरना टाइप का दिखा, तो हमने सोचा कि चलो, एक भाई हमारे ऑलरेडी पानी से खेल रहे हैं। ऊपर देखिए झरना कितना बढ़िया है, और ये देखिए कितनी तेज, यहाँ पे वाटर लॉगिंग ना हो इस रोड पे, इस वजह से ये छोटा सा क्रॉसिंग बना दी गई है। पर बेस्ट है, एकदम एकदम बेस्ट।
तो थोड़ी देर वाटरफॉल पर एंजॉय करके थोड़ी सी आगे बढ़े हैं तो अपना अब भूख लग गई है, तब भूख के लिए कुछ मैगी का मज़ा लेंगे।
और अब लेंगे हम मैगी का मज़ा, वादियों में मैगी का मज़ा।
पहाड़ों में आए और मैगी नहीं खाए तो फ़ायदा क्या है। तो पहाड़ों पे पहुंचते ही सबसे पहले ब्रेकफास्ट कह लीजिए, लंच कह लीजिए, मैगी है। बहुत सारे स्टॉप्स के बाद हम लोग एट लास्ट dalhoussie अभी पहुंच चुके हैं। और अब हम लोगों ने यहाँ पे एक new the hotel the new palace के नाम से हमने होटल लिया है। यहाँ पे उसकी पार्किंग है, यहाँ पे उसकी पार्किंग है। ये होटल है पूरा, ये पूरा होटल है। और बिल्कुल हमारे होटल के बगल में ही the Saint Francis church है। तो अभी फ़िलहाल हम लोग जा रहे हैं फ्रेश होने। रूम में आप लोगों को थोड़ी देर में दिखाता हूँ। बहुत अच्छा काम करते हो अगर आप हमारा बैग उठाते हो तो।
Thanks.
हालत बिल्कुल बुरी हुई पड़ी है।
अभी नहा लोगे फिर।
बस नहा धो के फ्रेश होंगे लिफ्ट के अंदर घुस के। रूम देखने से पहले आप लोग देखिए, वो भी वाइट जो दिखा वो बादल है, अभी बादल से भी काफ़ी ऊपर है सेंट फ्रांसिस चर्च। अभी हम लोग ये देवदार के इतने बड़े बड़े पेड़ हैं। अब मैं आप लोगों को रूम दिखाता हूँ। 305 भी ऊपर है। Thank you. मैं आप लोगों को अपना ये रूम दिखाता हूँ।
और गीजर का लेफ्ट वाली साइड है।
ये रूम है, व्यू मैं बाद में दिखाऊंगा। फिलहाल एक ये रूम है और इससे अटैच एक ये दूसरा रूम है, क्योंकि हम चार लोग हैं, इस वजह से हम
बस आप साबुन दे दीजिए।
जी कोई बात नहीं सर।
लोग इस वजह से चार लोगों के लिए हम लोगों ने रूम लिया है। और ये और ये है इतना बड़ा हमारा वॉश बाथरूम। और बाथरूम के साथ साथ हमारी पर्सनल बैल्कनी है। बैल्कनी से व्यू पेड़ों के बीच में से कितना बढ़िया लग रहा है। और जो बेड के पास से जो व्यू आ रहा है वो तो भाई Literally मज़ेदार।
And if any problem occurs, I will get back.
ये देखिए क्या व्यू नज़र आ रहा है हमारे बेडरूम से बाहर का पूरा। अभी हम लोग जाएंगे नहा वहा के khajjiar पे, देखते हैं अब khajjiar पे क्या मिलता है। फ़िलहाल आप लोग वीडियो कंटिन्यू देखते रहिए। अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो अब हम लोग निकल रहे हैं नेक्स्ट डेस्टिनेशन की तरफ जो कि है khajjiar.
khajjiar
तो अब मिलते हैं रास्ते में।
इसे mini Switzerland of India भी कहते हैं।
हाँ हाँ कोई नहीं, आओ ना।
देख लेंगे।
तो अब हम लोग, ये हमारा एग्जिट पॉइंट है, हमारी गाड़ी खड़ी है। तो अब आज की राइड का पहला डेस्टिनेशन शुरू होता है अब। तो भाइयों मौसम कैसा है dalhoussie का?
काफी अच्छा है, एकदम पहाड़ों के ऊपर
चिल, मतलब क्या ही बोले,
क्या ही बोले, नो words to say, wordless.
वाला फील होता है।
even better than Manali as of now.
हाँ, अब हम गूगल पे सर्च मारे things to
इधर तो वाली,
ये गांधी चौक है, वो सुभाष चौक है जहाँ हम लोग रुके हैं।
explore in Dalhousie.
हाँ वो सुभाष चौक है, गांधी।
अब देखते हैं dalhoussie में हम क्या क्या एक्सप्लोर कर सकते हैं।
इसे बंद ही कर ले।
निकल चुके हैं अब हम।
यहाँ पे हमें khajjiar जाने के लिए सुभाष चौक के पास हम लोग का जो होटल है वो सुभाष चौक के पास है। और अब हम लोग पहुँचे हैं ये गांधी चौक पे। यहाँ पे गांधी जी की मूर्ति लगी हुई है।
कैफे dalhoussie कहाँ क्या है
सीधा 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 सीधा।
ये वाटरफॉल, पंचकुल्ला वाटरफॉल।
तो ये है dalhoussie पब्लिक स्कूल और यहाँ का ये जाना माना स्कूल है।
ये रास्ते
और जो कि सामने आप देख सकते हैं इसका स्कूल है।
खींचो खींचो जल्दी।
ये पूरा स्कूल एरिया के नाम से ये, मतलब स्कूल एरिया की ये जगह है ये।
उसे बोलो
और क्या अच्छे से ये अच्छे से एकदम इस जगह को स्कूल वालों ने कितना बढ़िया मॉडिफाई मतलब बना रखा है। और भाई साहब क्या जगह है, जन्नत,
तो डिस्टेंस देखो फ्रॉम काला टॉप टू khajjiar.
जन्नत है एकदम जन्नत।
अब इस जगह की सुंदरता स्कूल वालों ने और अच्छी कर रखी है। मज़ा आ रहा है यार।
अच्छा आई देखी क्या? बीच में
तो भाई साहब अब सामने का व्यू कितना मज़ेदार है
Something which is unique.
अरे
जेके?
हाँ,
दिल थाम के बैठिए, अब होने वाला है बैक कैमरा। ये भी रिकॉर्ड
ऐसा लग रहा है जैसे हम वादियों के बीचों बीच से गुजर रहे हैं।
अब कर दो।
और रिकॉर्ड
खिड़की खोल दे।
सही में
अब मैं फोटोग्राफी मूड में आ गया हूँ।
ऐसा लग रहा है कि जैसे हमारी गाड़ी बादलों के भी ऊपर से जा रही है। आप लोगों ने देखा ही था हमारे रूम से व्यू कि बादल फिर भी कितने नीचे थे और हम लोगों का रूम कहाँ था।
कुछ टाइम तक
ये देखिए यहाँ पे एक से एक स्कूल है। अभी पीछे आप लोगों ने dalhousie पब्लिक स्कूल देखा था, अभी यह है dalhousie हिल टॉप स्कूल, और एक से एक स्कूल यहाँ पे है।
देखिए बच्चों की छुट्टी हो रही है और बच्चे सामने से आ रहे हैं, दिखाएंगे आपको।
मतलब बच्चे यहाँ से पढ़ते ही नहीं है, टूरिस्ट भी के तौर पर रहते हैं।
रहते हैं और अब अभी बाहर
हाँ, मतलब इन बच्चों की तो मौज ही मौज है। तो अभी हम लोग क्योंकि भूख लगने लग गई है, ब्रेकफास्ट कह लीजिए चाहे जो मर्जी कह लीजिए, हमने केवल दोपहर सुबह का मैगी खाया हुआ है। तो अब khajjiar जाने से पहले रास्ते में ही हम लोग अब फिर दोबारा से मैगी खाएंगे। ऊपर वो सब बादल नज़र आ रहे हैं, टोटली बादल, और ये देवदार के पेड़ हैं और ये स्टेप बने हुए हैं।
चूतिया पांडे
ये देखिए वो बादलों में कैसे पहाड़ छुपा हुआ है।
सब तो धुंध धुंध है। आदर्श देखो पेड़
ये पूरे टोटली बादल है और हम लोग इस टाइम पे बादलों से भी ऊपर हैं। यहाँ पे भी आप बादल देख सकते हैं।
यार, ये क्या
वो देखिए कितना बढ़िया स्टेप बना हुआ है, नीचे भी जा सकते हैं, पर हम जाएंगे नहीं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ही मतलब उतरने में डिफ़िकल्ट तो नहीं कहेंगे पर चढ़ने में डिफ़िकल्ट हो सकता है। वो देखिए क्या देवदार के पेड़ लग रहे हैं। और इधर हमारे भाइयों लोगों का फ़ोटोशूट चल रहा है। तो भाई आदर्श,
Yes,
कैसा लगा ये view?
it's beautiful, it's unique. I have been to many hill tops, but it's like we are above the clouds.
आदर्श, ये Finest होगा तुम्हारे हिसाब से भी।
Yeah.
मनाली से अच्छा ही है मेरे हिसाब से, मनाली से अच्छा है इस टाइम पे तो।
अच्छा है भाई, टक्कर क्या।
अब पता नहीं मनाली कैसा है इस टाइम पे,
अच्छा, अरे और ये कहीं कहीं गए नहीं है, ये
मैं भी नहीं गए
लेकिन बहुत कुछ बताएंगे
कहीं नहीं गए नहीं, ये कहीं गए नहीं है पर बताएंगे भी, इतना बता देंगे जैसे पूरी दुनिया इन्होंने घूमी हुई है।
नहीं, मैं बहुत बताएंगे बहुत कुछ। नहीं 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 नहीं, हमने कुछ नहीं घूमा है।
हाँ देखिए, अभी अपने आपके सामने बोल दिया कुछ नहीं घूमा है, फिर भी देखिए आप इनकी जनरल नॉलेज देखते जाइए।
देहरादून धनौल्टी बस, हाँ बस देहरादून धनौल्टी घूमा है। ये देहरादून धनौल्टी इसका 1% भी नहीं है, ये मैं आपको ऑनेस्ट ओपिनियन बता रहा हूँ। मैं जब यहाँ पर आया और जब मैंने ये वाला व्यू देखा, पहाड़ों के बीच में ये पानी वाला ये देखा और उसके बाद बादल देखे, तो मेरे को लगा कि इससे बेस्ट अभी तक तो मेरी ट्रिप इससे बेस्ट नहीं हुई।
ऊंचाई से लोगे ना तब आ जाएगा वो।
दो प्यारे प्यारे से रेबिट हैं। 5 मिनट पहले यहाँ पे टोटली आप लोगों को थोड़ी देर पहले जब मैंने आपको वीडियो दिखाया था तो यहाँ पे टोटली बादल दिख रहे थे, बट उस टाइम पे पहाड़ दिख नहीं रहे थे। बट अब देखिए उसी व्यू पे
ओह वाह, this is something great.
बादल और पहाड़ कैसे नज़र आ रहे हैं, कितने बढ़िया। मैगी और चाय पी के मज़ा आ चुका है यार लिटरली। और अब जा रहे हैं हम अपनी गाड़ी की तरफ,
Mountains are calling and I am not able to stop myself to that call.
तो इसीलिए अचानक प्लान बना है, मुंह उठा के आ गए।
<laughs> बना है हम उठा के आ गए।
तो अभी नियर अबाउट 1 घंटे की ड्राइव करके हम लोग बस अब पहुंचने वाले हैं।
5 मिनट के अंदर the mini Switzerland of India हम पहुंचने वाले हैं।
बस 5 मिनट के अंदर अंदर बस अब हम लोग पहुंचने वाले हैं।
एक हमारे साथी मुंह खोल के सो चुके हैं।
और दूसरे हमारे साथ ही मुंह बंद करके। ये देखिए हम khajjiar वाले प्लेस पे आ चुके हैं। ये देखिए कितना बढ़िया व्यू नज़र आ रहा है। ये देखिए, वाह यार, khajjiar यही है।
हाँ जी,
तो इधर उधर गाड़ियाँ कैसे जाती हैं?
हाँ जी, हाँ जी, यहाँ से चले जाओ आगे पूरी पार्किंग ही है, खुली पार्किंग है। आपकी पार्किंग कट चुकी है, वो सब पार्किंग कट चुकी है आपकी ऊपर लकड़ मंडी में, अब कोई पार्किंग नहीं लगेगी आपकी।
वो भी पार्किंग है वो सब। ओके,
Switch.
तो इतनी जद्दोजहद के बाद हम लोग आखिर स्विट्ज़रलैंड पहुंच ही गए हैं। बहुत अच्छा लग रहा है स्विट्ज़रलैंड पहुंच के, मज़ा आ रहा है। ऐसा लग रहा है बस जन्नत है तो यही है स्विट्ज़रलैंड में। मजाक कर रहा हूँ। यह है मिनी स्विट्ज़रलैंड, जो कि हम लोग यहाँ पे हिमाचल में dalhousie से थोड़ा सा आगे, नियर अबाउट 25 किलोमीटर आगे आके एक जगह पड़ती है khajjiar, जिसे यहाँ का मिनी स्विट्ज़रलैंड भी कहा जाता है। वो क्यों कहा जाता है, अब एक 360 वीडियो दिखाता हूँ, उससे आप लोगों को पता चल जाएगा क्यों कहा जाता है इसे मिनी स्विट्ज़रलैंड। वो देखिए वहाँ पे वाटर स्पोर्ट में कुछ ना कुछ ये सब होता है, पैराग्लाइडिंग, थोड़ी बहुत पैराग्लाइडिंग होती है और इससे रिलेटेड है। और देखिए कितना बढ़िया व्यू आ रहा है, कितना बढ़िया आ रहा है व्यू, मज़ेदार मज़ेदार जगह। छोटी छोटी चीज़ों को यहाँ पे इतनी अच्छे से डेकोरेट किया गया है, क्या बताया जाए। बट खैर वहाँ पे नहीं भैया, thank you.
पैराग्लाइडिंग करना भैया
कितने का वैसे, कितनी देर का?
1500 का राइड भैया। ये सर 3 किलोमीटर है।
कौन सी यहाँ पे, कौन सा 3 किलोमीटर
नहीं नहीं, वहाँ ऊपर से रहेगा, टॉप हिल से, टॉप हिल से रहेगा ना, वहाँ से मंदिर में लैंडिंग रहेगा सर।
है? अच्छा ना रहने दे यार। यहाँ पे 1500 रुपये में पैराग्लाइडिंग होती है, मात्र 3 किलोमीटर की। फ़ायदा क्या है, इससे बढ़िया हम बीर बिलिंग या कहीं और देख लेंगे। अब इसके साथ साथ हम लोग इतनी देर से घूमते घूमते अब थक गए हैं, तो अब रेस्टिंग मोड में हैं हम। क्यों जेके भाई?
हाँ, जगह बहुत अच्छी लगी।
क्या? अच्छा, और कुछ राय?
हाँ, मतलब यूँ समझिए ये 3 साल बाद ही सपना पूरा होता हुआ, जो एमडी करने से पहले सोचा था कि कभी कर पाएंगे, वो आज देख रहे हैं मिनी स्विट्जरलैंड। हाँ, लगता है हाइप ज़्यादा है, ऐसा कुछ खास नहीं है अब यहाँ के लग रहा है। एक बड़ा सा पार्क देवदार जंगलों के बीच में आपको एक अच्छी सी झील, अच्छी सी क्या, बस कहने लायक झील।
लेकिन अच्छा है। छोटी जी।
तो ये देखिए यहाँ का 360 व्यू इस तालाब के दूसरी तरफ से। मतलब ये देखो, ये कबूतर पंख दिए भगवान ने, उड़ नहीं रहे हैं ये। हम तेज़ तेज़ चल रहे हैं तो ये कबूतर भी तेज़ तेज़ चल रहे हैं। देखो अब उड़ रहे हैं, फिर जाके बैठ जा रहे हैं। तो अब इसके साथ साथ हम लोगों का जो khajjiar Khajjiar वाला जो पॉइंट था वो हम लोगों ने अच्छे से एक्सप्लोर किया। होप आप लोगों को भी वो पॉइंट अच्छा लगा हो। अगर आप लोगों को वो पॉइंट अच्छा लगा है तो इस चीज़ के लिए इस वीडियो को आप लोग LIKE कर दीजिए, और अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए। व्यू आप लोग एंजॉय करिए।
Switch.